Hello viewer, DailyGrow YouTube channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग पार्ट टू देखेंगे, जो कि तीनों हैंडबुक्स जो हम लोगों को शिक्षकों को दे दी गई हैं और जिनसे संबंधित आकलन परीक्षा कुछ ज़िलों में हो चुकी है और कुछ ज़िलों में होना बाकी है। तो उसी से रिलेटेड ये प्रश्नोत्तर श्रृंखला है और इसका ये दूसरा पार्ट है। पहले पार्ट में हम लोगों ने तीस क्वेश्चंस को देखा था, जो तीस प्रश्न देखे उस वीडियो का लिंक इसके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप वो वीडियो देख सकते हैं। साथ ही यदि आप पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करते हैं हम लोग जो तीस प्रश्न अभी हमने पिछले वीडियो में देखे पढ़े, तो वो तीस प्रश्न आपके किससे संबंधित थे? तो ये थे प्रेरणा लक्ष्य से संबंधित, प्रेरणा सूची और प्रेरणा तालिका से संबंधित। अब जो प्रश्न होंगे आज के वीडियो के, वो शिक्षण संग्रह, आधारशिला और ध्यानाकर्षण से संबंधित होंगे, जो ये दूसरा पार्ट है। उसके बाद में नेक्स्ट पार्ट और आएगा। तो और अभी एक ये सीरीज टाइप की है, जब तक ये प्रश्न इसमें से तीनों बुक्स से हमें मिलते रहेंगे तब तक आपको ये सीरीज प्राप्त होती रहेगी। तो इस सीरीज को प्राप्त करने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल में भी जा सकते हैं और वहाँ से प्ले लिस्ट देख करके आप अलग-अलग प्ले लिस्ट बनी हुई है, जैसे कि शिक्षण योजना कैसे बनाएं और शिक्षण योजनाओं की प्लेलिस्ट है, निष्ठा ट्रेनिंग की प्लेलिस्ट है, उसमें कौन-कौन सी आपकी आवश्यकता अनुसार सभी प्लेलिस्ट बनी है, उसको आप देख सकते हैं। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो ये पार्ट टू और थर्टी तक क्वेश्चन हो चुके हैं, इसमें शुरू करेंगे थर्टी वन से। तो देखते हैं थर्टी वन नंबर प्रश्न क्या है। स्लो इस लोग इन प्रश्नों को हम लोग समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये जो हैंडबुक्स हैं उनसे प्रश्न बनाए गए हैं, ये कहीं पर दिए गए नहीं हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, लर्निंग आउटकम के स्तर या आकार प्रकार क्या है? तो जो लर्निंग आउटकम है उसके स्तर और प्रकार की बात करी जाए तो केंद्रित या फोकल लर्निंग आउटकम है, नेस्टेड लर्निंग आउटकम, उसके बाद उप लर्निंग आउटकम है। उसके बाद देखते हैं thirty two question, learning outcome कितने प्रकार के होते हैं? तो लर्निंग आउटकम तीन प्रकार के होते हैं, जो अभी हमने देखे, पहला, दूसरा और तीसरा। उसके बाद देख नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी थ्री है, केंद्रित या फोकल आउटकम क्या होता है? तो केंद्रित या फोकल आउटकम यह सीखने के व्यापक क्षेत्रों, कौशलों से जुड़े हैं। इनके, इनके अंदर कई छोटे छोटे आउटकम सन्निहित होते हैं। उसके बाद नेस्टेड आउटकम क्या है इसकी बात की जाए तो नेस्टेड आउटकम की बात, ये समान प्रकृति के कई करिकुलम यानी कि पाठ्यचर्या लक्ष्यों को एक साथ मिलाकर बनाए जाते हैं। और उसके बाद में देखते हैं थर्टी फाइव नंबर प्रश्न। तो थर्टी फाइव है, उप आउटकम क्या होते हैं? ये सीधे कक्षा शिक्षण प्रक्रिया में सुधार को सुनिश्चित करने की दृष्टि से विकसित किए गए हैं। थर्टी सिक्स देखते हैं तो लर्निंग आउटकम कैसा लक्ष्य है? यह एक परिणाम आधारित लक्ष्य है। उसके बाद देखते हैं थर्टी सेवन, लर्निंग आउटकम बच्चे की प्रगति का आकलन कैसे करता है? तो गुणात्मक तथा संख्यात्मक रूप में आकलन करता है। थर्टी एट, यदि कोई बच्चा सामान लेकर बचे हुए रुपयों का हिसाब सही सही रख रहा है तो इसका आशय क्या निकलता है? तो इसका आशय निकलता है बच्चा जोड़ घटाव की संक्रिया का व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त कर चुका है और यह ज्ञान उसके दैनिक जीवन में सीखने के प्रतिफल के रूप में प्रति परिलक्षित हो रहा है। यहाँ से मतलब हम कह सकते हैं कि जोड़ घटाव का जो प्रतिफल है वो बच्चा को प्राप्त हो चुका है और इस प्रतिफल के द्वारा वो अपने दैनिक जीवन में इसका प्रयोग कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लर्निंग आउटकम की अवधारणा क्या है? तो लर्निंग आउटकम बच्चों को प्राप्त दक्षता का मूल्यांकन करने और शिक्षकों को आगामी शिक्षण संबंधी दिशा प्रदान करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिणाम आधारित लर्निंग आउटकम प्राप्त करने के लिए शिक्षक क्या करने के लिए स्वतंत्र होते हैं? तो शिक्षक अपनी सोच, ज्ञान, अनुभव के आधार पर शिक्षण विधियों, नवाचार, आईसीटी का प्रयोग करने के लिए स्वतंत्र होते हैं। नेक्स्ट देते हैं फोर्टी वन क्वेश्चन नंबर। तो फोर्टी वन में दिया है लर्निंग आउटकम बच्चों को जानने, समझने, पुस्तकीय ज्ञान का व्यवहार में उपयोग करने के लिए बच्चों में किन शक्ति के विकास पर बल देते हैं? तो ये तर्क, चिंतन और कल्पना शक्ति पर के विकास पर बल देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है प्रेरणा सूची हमें क्या है? प्रेरणा सूची क्या है? तो प्राथमिक कक्षाओं के लिए हिंदी गणित विषय के उप विषय यानी कि टॉपिक तथा उनके संगत दक्षताएं प्राप्त करने प्राप्त करना ही प्रेरणा सूची है। उसके बाद देखते हैं प्रेरणा सूची में विषय क्या है। तो प्रेरणा सूची में नेस्टेड आउटकम है। क्या है? नेस्टेड आउटकम प्रेरणा सूची में रखा गया। प्रेरणा सूची में दक्षताएं क्या है? तो ये उप आउटकम। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रेरणा सूची हमें क्या बताती है? प्राथमिक कक्षाओं के लिए हिंदी प्राथमिक कक्षाओं के लिए हमें हिंदी गणित विषय की उप विषय यानी कि टॉपिक तथा उनके संगत दक्षताएं बताती है। उसके बाद नेक्स्ट है प्रेरणा तालिका क्या है, तो प्रेरणा तालिका बच्चे की अधिगम स्तर की स्थिति बताती है। हिंदी और गणित में कक्षा के प्रत्येक बच्चे के नाम के साथ विषयवार लर्निंग आउटकम दिए जाते हैं। प्रेरणा तालिका हमें क्या बताती है, यही बात अभी ऊपर थी और यही बात फिर से है, लेकिन अंतर थोड़ा हटके। यह तालिका में यह बताती है कि विषयवार किन लर्निंग आउटकम पर कार्य करने की तुरंत आवश्यकता है और यह बताती है कि बच्चे की अधिगम स्तर की स्थिति क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेरणा तालिका को कैसे भरते हैं। प्रत्येक बच्चे की प्रत्येक बच्चे के सापेक्ष उस लर्निंग आउटकम की जिसमें बच्चे ने तीन अंक यानी कि शत प्रतिशत प्राप्त किए हैं, सही हैं, का निशान लगाते हुए, सही का निशान लगाते हुए उस माह व वर्ष को भरते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेरणा सूची, प्रेरणा सूची प्रेरणा तालिका में क्या अंतर है। प्रेरणा सूची में प्रत्येक कक्षा की हिंदी व गणित विषय की उपविषय तथा उनके संगत दक्षताएं दी गई हैं, जबकि प्रेरणा तालिका में उपविषय तथा उनके संगत दक्षताएं के साथ साथ बच्चों के नाम भी लिखे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेरणा सूची में कौन कौन से विषय की दक्षताएं दी गई हैं, तो नेक्स्ट इसका अंतर है हिंदी और गणित विषय की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेरणा सूची में कितनी दक्षताएं दी गई हैं, तो प्रेरणा सूची में कक्षा एक से तीन तक के लिए चौदह चौदह दक्षताएं और कक्षा चार पाँच के लिए सोलह सोलह दक्षताएं दी गई हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी टू, कक्षा एक की हिंदी प्रेरणा सूची में कितने उपविषय हैं, तो कक्षा एक की हिंदी प्रेरणा सूची में नौ उपविषय हैं। कक्षा तीन चार पाँच की हिंदी प्रेरणा सूची में कितने उपविषय हैं, तो इसमें सात उपविषय हैं। छोटे छोटे संवाद को प्रभावी तरीके से बोलना किस कक्षा के लिए दक्षता है, ये कक्षा चार के लिए दक्षता है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, लय वाली छोटी छोटी कविताएं बनाना किस कक्षा के लिए दक्षता है, तो लय वाली छोटी छोटी कविताएं बनाना कक्षा पाँच की ये दक्षता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखन के दौरान विराम चिन्हों का उचित उपयोग करना किस कक्षा की दक्षता है, ये कक्षा चार और पाँच दोनों के लिए दक्षता है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं, तो नेक्स्ट प्रश्न में इसमें दिया है परिचित शब्दों के विपरीतार्थक और समानार्थी अर्थ के जानना को जानना किस कक्षा की दक्षता है? ये चार पाँच की है। आवेदन लेखन किस कक्षा के लिए दक्षता है? ये कक्षा पाँच के लिए है। और उनसठ नंबर प्रश्न है, कक्षा एक से पाँच तक हिंदी और गणित के उप विषय तथा उनके संगत दक्षताओं का सूचीबद्ध निरूपण है। तो ये सूचीबद्ध निरूपण जो दिया गया है वो प्रेरणा सूची में दिया गया है। उसके बाद देखते हैं आज का अंतिम प्रश्न साठ नंबर। तो आज का अंतिम प्रश्न है, यदि उप विषय तथा उनकी संगत दक्षताएं सूचीबद्ध निरूपण को बच्चों से जोड़ दिया जाए तो क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है प्रेरणा तालिका। तो इस प्रकार से इस वीडियो में हमने तीस प्रश्न देखे। नेक्स्ट वीडियो आपका आएगा, उसमें भी आपको तीस प्रश्न का पार्ट थ्री मिलेगा। तो इसलिए आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़े रहें।